खबर चुनार से चुनार थारा छेत में भरतूर महले में बार का स्तर बहुत तेजी से बढ़ रहा है जिस कारण गंगा नदी का पाने उसकी साहएक नदियों से होकर लोगों के खेतों को तबाह कर रही है वहीं दूसी तरफ नगरपाल का द्वारा नदी पार करने के लिए कोई भी साधन न होने पर लोगों को आने जाने में बहुत बड़ी कटिनाया हो रही है लोगों को अपने घर से अपने खेत जाने के लिए नदी को पार करके जाते हैं लेकिन नदी पार नहीं कोई पुल है और ना ही लोगों को नावकिवेस्था मिली है। इस कारण स्कूल में पढ़ रहे हैं बच्चों को स्कूल आने के लिए कोई रास्ता नहीं है। और खेती बारी करने वालों को तैर कर या फिर ट्यूब की सहायता से नदी पार करते हैं। चुनार छेत में सबसे ज्यादा हरी सबजीयों की खेती इसी कजिया महले में ही होता है। इस कारण लोगों की सारी सब्जियां पानी में डूप गई है तथा जिनके खेतों में पानी अभी नहीं गया उन्हें भी अपने सब्जियों के खेत में लाने के लिए पानी में तैर के ही जाना पड़ता है और प्रशासनेयों नगरपाल का एक हफ्तों से उनकी मांग को लेकर के कोई कारवाही ने कर रही सिर्फ अस्वासन भी दे रही है जिससे की गाउं के लोग काफी दिक्वतों का सामना करना पड़ रहा है चुनार से अस्वासा का कोई मतलब की जोस्ता नहीं है तो मतलब आप दिन में किनी बार आते जाते हैं कम स्कम दस मत वार पूरे परिवार को ले याना फिले आना साख टबजी विज जानुवर भी उसी पर पहने हैं तो बच्चों को इस्कूल आने दिपकत है अना ओम प्रकास कुश्वाव यहां का पूर्व सभा साधरा चुका हूं बाती जंपर पाटीगा तो जैसे आप देख रहे हैं कि यहां पर इधना बाह आ गया है और आजो कोई भी सुविधा नहीं मिले गर्मेंट से अब क्या करें हम लोग अबना प्रयात ही करें लेकिन क तक नाओ को पर जो रस्था नहीं हो पाई है कि यहां कि आप देख सकते हैं भर कोई किसी तरह त्रह माध्यम से उसकार से आ जा रहा है इसमें गौर्मेंट कोई भी सुवजा नहीं है ना ही नाओ को इलो को मिला है और जो किसले कितने सालों से यहां पर खुल की बश्था कि उनुन मांग कर रहे हैं फुल भी नहीं बंदा है अब कोई आवे जाए के साधा नहीं जाए लाइका उसकुल नहीं जाए जाथ हैं पोती-पोता को लोई ठीना पर अलगाए जाए के साधन नहीं बार्ण को इस गाउं का सबसे बड़ा समस्या यह है कि चुनाज नगर पालिका के सबसे में जगे माना रहता है मार्केट और चुनाज शेतर का सबसे बड़ा सब्जी उत्पादन च्षित रही है लेकि फिर भी यहां पे गवर्ण्मेंट का कोई भी विवस्था नहीं मिल रहा है किसे को आने जाने में तिकता सभी को हो रहा है बाकी गवर्ण्मेंट का जो आस्वासन है अब देखना है कि गवर्ण्मेंट कब तो नहीं मुहिया कराती है गोतम जी जैसे का देख रहे हैं आपके वाड में इतना बड़ा आ रहा है और कोई भी सुविधा नहीं मिल रही है तो इसके लिए आप क्या किया है अब लोग कल तसिल्डार अज्डियम साब कहां और नेकपाल साब कहां गये गये थे तो अभी बोले कि नाव आजाएगा इसूओ गया अभी तक नाव नहीं आएंगे आए कजिय अमार में लोगों को आने जाने में दिक्कत हो रही है बच्चे स्कूल नहीं जा पारहे है गया गुरू है उस पार और सासल भी नहीं आ पारहे किसान लोप का तो प्रसास्तन ने आपको असावसन दिया है कि आपको विवस्थान नावा कब तक मिलेगा एक दो गंटे में बोले हैं कि आने का संभावना है जैसे आप देख रहें कि पानी बढ़ हुए लगभग एक अपता हो गया है और प्रसास्तन एक घंटे दो गंटे या एक दिन का पानी जहां पर जो बेवस्थित पूल हम लोगों की दौरा जो समाज के दौरा बनाया गया है उस पे इसमें वर्तमान समय में जो कर्रेंट इस्थित है कम से कम 10 फीट पानी हो गी और अभी तक कोई भी सुविदा सासन पर सासन की तरफ से नहीं है अभी कल हम लोगों से बात हुई थी तहसीलदार साब से निकपाल साब से मिलेते ही पानी से नहीं तो और यहां पर एक बिवस्तित पुल की आए सकता है जो कि वहां से पहले थी और अभी तक जो है चुनाओ जब भी आता है तो सांसद और विदायक जो है की वादा करकर चले जाते हैं यह पूल लगवग 25 साल से इसका जो है की वादा ही हो रहा है अपने वर्तमान बिदायक जी ने भी यहां पर वादा किया था लेकिन अभी तक उसको पर कोई कारण नहीं हुआ है और जब भी हम लोग पूछते तो वहीं बोलते हैं कि आप के बीच में जो रास्ता लगवग 100-500 मिटर की दूरी पर जो बीच में है वहां नहीं है वो रास्ता हो जाए किल परधान से मिलकर जो है कि वो रास्ता तो निकल जाएगा और यह पूल की समस्या जो लगातार बनी हुए उस पर काम करना जरूरी है क्योंकि आप देख रहें कि इसमें पानी इतना है दोजार पंद्रह में जहां पे हम लोग खड़े हैं यहां पे हम लोग से ज्यादे पान जहां जोडो कि आपके एट सkell'कि काम करना है यहांएलो से लोगा में हम इव आपके स्टाभी से तय करो लूगाता हम है यहां जहां झापके सता है तो है कि रचल से ढ़त 10 लियादिन की जोगाता है।